Everyone be healthy and be happy. चलिए आज मैं बताने जा रही हूँ जिनको obesity की प्रॉब्लम है, जिनका वेट बहुत ज़्यादा है और कम नहीं हो रहा है, या जिनको अपना वेट कम करना है, या जिनको अपना वेट एज it is रखना है, बढ़ने नहीं देना है, उन सब सारी चीज़ों को मैं अपने वीडियो में दिखाऊंगी। इसके लिए आपको कोई डाइटिंग नहीं करनी है, आपको इसके लिए कोई ऐसी चीज़ नहीं करनी है कि आपको ये मत खाइए टोटली। अब जो आप डेली खाना खाते हैं वो ईजिली खा सकते हैं आप। बस आपको अपना डाइट चार्ट चेक करना है, उसमें क्या चीज़ें ज़्यादा खा रहे हैं, जैसे कैलोरीज वाली चीज़ चेक करनी है, कार्बोहाइड्रेट चेक करना है और फैट चेक करना है। क्योंकि जब आप वॉक करते हैं तो सबसे ज़्यादा, सबसे पहले आपका कार्बोहाइड्रेट बर्न होता है, फैट, उसके बाद फैट बर्न होता है, उसके बाद कैलोरीज बर्न होती है। तो सबसे लास्ट में कैलोरीज बर्न हो रही है, इसलिए आपको कैलोरीज वाली चीज़ें कम करनी है और उसके बाद फैट वाला कम करना है, उसके बाद कार्बोहाइड्रेट कम करना है। तो सबसे ज़्यादा फोकस आपको किस पे करना पड़ेगा, कैलोरीज वाली चीज़ों पे। तो चलिए मैं कैलोरीज वाली चीज़ों पे बताती हूँ। उसके लिए को आप सब जानते हैं कि आप कोल्ड ड्रिंक मत लीजिए, केक मत लीजिए, आइसक्रीम मत खाइए, ये सारी चीज़ें तो आप सभी जानते हैं कि ये नहीं लेनी चाहिए, हेल्थ के लिए भी अच्छी नहीं है और फैट भी बहुत जल्दी बढ़ता है इससे। और मैं कुछ चीज़ें बताती हूँ, जैसे कि एवोकाडो आप टोटली बंद कर दीजिए, ड्राई नट्स बंद कर दीजिए। ड्राई नट्स में आप पीनट, आलमंड और मैकेडेमिया, ये सब चीज़ें बिल्कुल ही बंद कर दीजिए। पीनट में बहुत ज़्यादा कैलोरीज होती हैं, पीनट मत खाइए अगर आपका वेट बहुत ज़्यादा है। मैकेडेमिया में भी बहुत ज़्यादा कैलोरीज होती है, मत खाइए। पिकैन भी कम कर दीजिए। आलमंड भी अगर आपको लेना है तो दो, एक दो ले सकते हैं दिन में। वॉलनट भी दो तीन ले सकते हैं, इसमें थोड़ी कम होती है, उससे कम कैलोरीज होती है। और आप खुद चेक कर लीजिए और आपके फूड में क्या-क्या कैलोरीज वाली चीज़ें हैं उसको आप कम कर दीजिए। अगर आप वर्कआउट ज़्यादा करते हैं तो आप ये सब सारी चीज़ें अपने फूड में इंक्लूड कर सकते हैं, तब आपको लेना ज़रूरी है। अगर आपका डेली रूटीन हैवी वर्कआउट वाला है तो आप ये सारी चीज़ें ले सकते हैं, लेकिन अगर आपका वर्कआउट ज़्यादा नहीं है तो ये सब सारी चीज़ों को कम करना है। और आप डेली जो खाना खाते हैं वो खा सकते हैं। मॉर्निंग में उपमा, पोहा जो भी लेते हैं वो आराम से एक टी के साथ ले सकते हैं, लेमन टी लीजिए उसके साथ में। और लंच में आप दाल ले लीजिए, दो रोटी ले लीजिए, सब्जी ले सकते हैं। अपने नाइट का फूड चेंज करना होगा। नाइट में आप मसूर दाल ले सकते हैं, दलिया ले सकते हैं, सैलेड ले सकते हैं, मूंग दाल के साथ, स्प्राउटेड मूंग दाल के साथ सैलेड ले सकते हैं। और मसूर दाल काफ़ी हेल्पफुल होता है आपके वेट को कंट्रोल करने में, क्योंकि इसमें फाइबर ज़्यादा होता है और फाइबर की ज़्यादा ज़रूरत है हमें वेट कंट्रोल करने के लिए। मसूर दाल आप तोर दाल में मिक्स करके बना सकते हैं तो काफ़ी टेस्टी होती है। अगर आप रोज़ खाकर बोर हो जा रहे हैं मसूर दाल तो आप, मैं एक दो रेसिपी भी बताऊंगी आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, जो कि बहुत कम ऑयल में भी है और काफ़ी अच्छी भी होती है, टेस्टी होती है, वो आप बनाकर खा सकते हैं।
आपको एक्सरसाइज पे भी ध्यान देना होगा और कैलोरीज वाले फ़ूड पे भी, और आप कितना कैलोरीज बर्न कर रहे हैं रोज़ वो भी देखना होगा। तो चलिए मैं बताती हूँ, अगर आपका वेट 156 है, पाउंड है, तो आप 2000 कैलोरीज पर डे लीजिए अपने वेट को मेंटेन करने के लिए। अगर आपको बढ़ने नहीं देना है तो 2000 लीजिए, अगर आपको वेट बढ़ाना है तो आप इससे ज़्यादा ले सकते हैं। अगर कम करना है आपको अपना वेट तो 1500 कैलोरीज पर डे लीजिए, वन पाउंड वीक में, तब आपका वेट कम होगा। ये वुमेन के लिए है। ऐसे ही मैन के लिए है, वो ट्वेंटी फाइव फाइव हंड्रेड कैलोरीज लेंगे तब जाकर उनका वेट मेंटेन रहेगा, और टू थाउज़ेंड कैलोरीज लेंगे तब जाकर उनका वेट वन पाउंड कम होगा। ऐसे ही अब आपको एक्सरसाइज पे ध्यान देना है, आप क्या क्या चीज़ें करते हैं अपने घर में। जैसे कि आप हैवी हाउस क्लीनिंग करते हैं तो आपका three twenty seven calories per hour burn होता है। आप बच्चे को फ़ीड कराते हैं तो two sixty two calories burn होता है। बुक रीडिंग करते हैं या टीवी वॉच करते हैं, इसमें आपका अप्रॉक्सी हंड्रेड ऐसे सिक्सटी कैलोरीज बर्न होता है। सबसे ज़्यादा कैलोरीज आपका बर्न होता है जब आप स्विमिंग करते हैं। स्विमिंग में एट एटीन कैलोरीज बर्न होता है, और या जॉगिंग करते हैं एट एटीन कैलोरीज बर्न होता है पर आवर। या तेज रनिंग भी कर सकते हैं, उसमें भी आपका एट एटीन कैलोरीज बर्न होगा। साइकिलिंग में आपका five fifteen calories per hour burn होगा। तो आप ये सारी चीज़ें करके अपने लाइफ में अपने वेट को कंट्रोल करके रख सकते हैं। आप कैलोरीज वाले फूड को कम करिए और एक्सरसाइज ज़्यादा करिए तो आपका वेट मेंटेन रहेगा। I hope कि मेरा ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा आपके वेट को कंट्रोल करने में और मेंटेन करने में। Thanks for watching.